नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hero N Y X electric scooty की। दोस्तों ये स्कूटी एक बार चार्ज होने पे आपको एक सौ पैंसठ किलोमीटर की रेंज दे देती है। अगर हम इसके टॉप स्पीड की बात करें तो वहाँ पे आपको 50 से इक्यावन किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड देखने को मिल जाती है। दोस्तों अगर आपका कोई बिजनेस है या फिर कोई रेडी का काम है तो commercial पर्पज़ के लिए ये स्कूटी जो है काफ़ी ज़्यादा बेहतर साबित होने वाली है। तो आइए फिर जानते हैं इसकी प्राइसिंग कितनी है, क्या इस पर गारंटी वारंटी है, कितनी इसकी सब्सिडी है, तो पूरा डिटेल रिव्यू होने वाला है। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच कीजिएगा ताकि आपको भी समझ में आ जाए। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर हम स्कूटी के कलर कॉम्बिनेशन की बात करें तो ये दो कलर कॉम्बिनेशन में आती है, ब्लैक और वाइट कलर में। और सामने आप देख ही सकते हो इलेक्ट्रिक की ब्रांडिंग दी गई है। और यहाँ पे अगर हम इसका लाइट ऑन करवा दें तो आप देख सकते हो इसके अंदर फ्रंट में एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलता है। तो भाई लाइट की कोई इशू नहीं होने वाली है। हाँ, इसके लिए आपको नंबर प्लेट रहता है, यानी कि आपको लाइसेंस रिक्वायर्ड रहेगा गाड़ी चलाने के लिए। और इसके जो व्हील्स है, अलॉय व्हील्स है, टेन इंचेस के आपको अलॉय व्हील्स इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे विथ डुअल ब्रेकिंग सिस्टम के। दोस्तों अगर हम स्कूटी के बूट स्पेस की बात करें तो भाई साहब यहाँ पे बूट स्पेस काफ़ी अच्छा दे रखा है यार। ये चीज़ मुझे देख के काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि भाई commercial व्हीकल्स में होता क्या है, हम लोग ज़्यादातर उसके ऊपर माल कैरी करते हैं, ठीक है, लोड कैरी करते हैं, तो उसके लिए स्पेस काफ़ी अच्छा है। जैसे कि आप फ्रंट और बैक वाले टायर के बीच में जो स्पेस देखोगे ना, वो भी काफ़ी अच्छा दिया है, ठीक है। तो इसके ऊपर भाई आप कौन सा भी सामान रख के कैरी कर सकते हो, ठीक है। तो बूट स्पेस का कोई झंझट नहीं होने वाला है इसमें, as compare to normal scooty, ठीक है। नॉर्मल स्कूटी के तरह ही इसमें भी देख लो, यहाँ पे साइड स्टैंड और मिडल स्टैंड दे रखा है ताकि आपको गाड़ी खड़ा करते वक्त कोई दिक्कत ना आए। और यहाँ पे भाई जो साइड में है, ये बीच में, ये आपका चार्जिंग सॉकेट है, ठीक है। लीड बैटरी और लिथियम आयन बैटरी का सॉकेट दोनों दे रखा है। और यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है जहाँ पे आप बॉटल और सामान रख सकते हो। अगर कोई रेडी वाला है जो चला रहा है, धूप में निकलना पड़ता है, तो भाई बॉटल इसके अंदर रख सकता है, वो पानी वानी पीने के लिए काम आएगा। चाबी यहाँ पे देख सकते हो आप, नॉर्मल चाबी यहाँ दिया हुआ है, रिमोट नहीं है इसके अंदर। दोस्तों अगर हम इसके स्पीडोमीटर की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से इसका डिस्प्ले है, upper dipper option, horn, side indicator. और यहाँ पे दोस्तों जो है इसका टॉर्च का ऑप्शन है, जो अगला वाला मतलब हेडलैम्प है, उसका यहाँ पे आपको बटन देखने को मिल जाता है। तो भाई साहब इसकी जो सीट है वो commercial पर्पस को ही ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। जैसे कि अगर मैं आपको दिखा दूँ, पहले स्कूटी बंद कर देता हूँ, ठीक है। जैसे कि अगर हम आपको दिखा दें तो स्कूटी को जो है खोला जा सकता है पिछला सीट, तो ये भैया हैं अब ये करके दिखाएंगे आपको, ठीक है। तो आपको जस्ट थोड़ा सा पुश ऑफ करना है जिससे कि ये जो पिछला सीट है वो खुल जाएगा। आप देख सकते हो भाई जो अपने गांव में रेडी वाले आते थे ना भाई, सच्ची में वो लोग ऐसे ही मतलब अपना जो सेटअप करके आते थे कि सामान रख सकते हो, बगल बगल में अपना बहुत सारा सामान लोग टांगते थे, ठीक है।
अब दोस्तों चाहो तो अगर कोई बैठना चाहता है तो इस स्कूटी को मतलब सीट को थोड़ा सा पुश ऑफ करना ऊपर की तरफ और जस्ट आपको दबा देना है, जिससे कि आपका जो भी बंदा वो बैठ सकता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो लेडीज़ फुट रेस्टर दिया गया है, पीछे आपको कुछ हैंडल और यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों अगर हम इसके मोटर की बात करें तो भाई इसके अंदर 1300 वाट का आपको मोटर देखने को मिल जाता है, जो कि BLDC मोटर होता है, ठीक है। और दोस्तों जो व्हील का साइज है वो फ्रंट और बैक दोनों में 10 इंचेस के अलॉय व्हील्स लगाए गए होते हैं। और अगर मैं इसके टायर्स की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर सी एट का टायर जो है ट्यूबलेस टायर इसके अंदर इंस्टॉल किया गया होता है, जो कि दोस्तों इलेक्ट्रिक स्कूटी में काफ़ी बेहतरीन माना जाता है ग्रिप के मामले में। दोस्तों आइए चलिए फिर इसके बैटरी बैकअप के बारे में भी जान लेते हैं। तो दोस्तों अगर हम डिग्गी ओपन करते हैं तो यहाँ पे हमको एक स्टार्टअप गाइड बुक और एक स्मार्ट चार्जर देखने को मिल जाता है। भाई ये स्टार्टअप गाइड बुक के अंदर ही सारा सर्विस रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है, पूरा वारंटी डिटेल ही उस बुक के अंदर रहता है। दोस्तों इसका स्मार्ट चार्जर इसलिए मैंने स्मार्ट चार्जर कहा क्योंकि दोस्तों अगर आपकी बैटरी चार्ज में लगी हुई है और फुल हो जाती है, ठीक है, पूरा चार्ज हो जाती है, तो ये चार्जर ऑटोमेटिक ही ऑफ हो जाता है, जिससे आपकी बैटरी को कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो दोस्तों अगर बैटरी के ऊपर तो हमको कुछ एक टूल किट मिलता है। और यहाँ पे दोस्तों अगर हम बैटरी को दिखाएं तो यहाँ पे आप देख सकते हो 51.2 वोल्टेज 13 एच की आपको लिथियम आयन की बैटरी यहाँ पे देखने को मिलती है। दोस्तों ये पोर्टेबल बैटरी होती है, अगर आप इस वायर को, इस प्लग को रिमूव करते हो तो आप इस बैटरी को ईजिली निकाल सकते हो। जैसे कि मैं भैया से कहना चाहूँगा प्लीज़ आप इसको थोड़ा सा निकाल के दिखाएं, तो देख सकते हो आप भैया निकाल के दिखा रहे हैं इसको। ये प्लग को हमने रिमूव किया और यहाँ इस तरीके से जो है हम इस बैटरी को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आप देख ही सकते हो लिथियम आयन की बैटरी है जिस पे आपको 3 साल की वारंटी देखने को मिल जाएगी। तो देख ही सकते हो दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से बैटरी देखने को मिलती है, ठीक है। और आपको दोस्तों ये एक सौ पैंसठ किलोमीटर एवरेज ये स्कूटी जो है आपको दे देगी, जिसमें इसकी टॉप स्पीड जो रहती है दोस्तों वो 51 किलोमीटर की इसकी टॉप स्पीड रहती है। जैसे कि मैं इसे स्पीडोमीटर पे आपको रियल लाइफ में भी दिखा देता हूँ, क्योंकि कुछ लोग यकीन नहीं करते किसी किसी स्कूटर का। तो देख सकते हो हमने चाबी काट दिया है, ठीक है। अब हम सिर्फ थ्रॉटल लेंगे इसका, यानी कि रेस लेंगे, तो देख सकते हो इसका स्पीडोमीटर बढ़ना शुरू हो गया। देखो हमने 50 51 कहा था, वो आप देख ही सकते हो। वो डिपेंड करता है दोस्तों, अगर आप लोड ज़्यादा दोगे इस पर, कैसे जितना लोड होगा रोड बेकार रहेगा थोड़ा इसका स्पीड कम होगा, क्योंकि भाई मिला जुला के है तो इलेक्ट्रिक गाड़ी ही, ठीक है। तो भाई commercial पर्पस के लिए स्कूटी को आप यूज कर सकते हो और अदरवाइज़ आप घरेलू पर्पस के लिए भी यूज़ कर सकते हो। दोनों पर्पस के लिए ये स्कूटी मेरे हिसाब तो, तो बेस्ट है, क्योंकि मेरा खुद का जो पर्सनल ट्रस्ट है वो Hero Electric पे है। दोस्तों स्कूटी में दो वैरायटीज़ आती है, मैं बता दूं तो ये है दोस्तों Hero N Y X H X electric scooty है। दोस्तों एच एक्स मतलब हाई स्पीड होता है और एक एल एक्स आती है जिसका स्पीड जो है थोड़ा लो होता है। तो दोस्तों एन एक्स और एच सॉरी एल एक्स और एच एक्स के प्राइसिंग में भी थोड़ा थोड़ा फ़र्क आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों स्कूटी का जो चार्जिंग टाइम बताया गया, जो मतलब शोरूम वाले क्लेम कर रहे हैं, वो चार से पाँच घंटा क्लेम कर रहे हैं, और मैंने खुद ने इलेक्ट्रिक जो स्कूटी ली है उसको भी साढ़े चार से पाँच घंटा फुल चार्ज होने को लग जाता है। दोस्तों इस स्कूटी पे आपको पैंतीस हज़ार दो सौ रुपये गवर्नमेंट सब्सिडी भी मिलती है, जो कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से आपको दी जाती है।
ठीक है। और दोस्तों इस पे आपको, इस स्कूटी पे आपको मोटर, कंट्रोलर, चार्जर, चेचिस और बैटरी, इन पांचों चीज़ें पर दोस्तों आपको तीन साल की वारंटी दी जाती है। दोस्तों आप कभी भी स्कूटी लें तो आप एक बार रीचेक ज़रूर करवा लें उनसे। तो दोस्तों आइए फाइनली फिर इसके प्राइसिंग की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इसका शोरूम Price है बस्ती उत्तर प्रदेश में sixty seven thousand five hundred forty rupees. यानी कि दोस्तों अगर आप ऑन रोड लेने जाओगे स्कूटी को तो आपको पचहत्तर हज़ार के अकॉर्डिंग स्कूटी आपको ऑन रोड मिल जाएगी। दोस्तों हो भी सकता है कि मेरे स्टेट में इतना Price है, आपके स्टेट में कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, तो आपको खुद को ही अपने डीलरशिप पे जाके इसकी प्राइसिंग पता करनी होगी। दोस्तों अगर आपको कुछ नहीं समझ में आया, अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हो तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आपके सवाल का जवाब ज़रूर से ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा या फिर हमारा कंटेंट आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ इस चैनल को एक छोटा सा लाइक करके सब्सक्राइब जरूर कर देना, जिससे कि अगर हम कोई भी वीडियो बनाएंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।